नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। सभी का अभिनंदन है एनडीसी निःशुल्क क्लासेस में। तो चलिए दोस्तों, आज हम क्लास नंबर 25 करेंगे। बिल्कुल आपको थंबनेल सेम नजर आ रहा होगा, वो गलती से हो गया। कल भी 24 नंबर क्लास थी लेकिन थंबनेल यही था, आज 25 नंबर क्लास है, ठीक है। और पढ़े वैसे हमने पढ़ा जैसे, बिल्कुल हमने जिस प्रकार से नोट्स को, सार गर्भित नोट्स को पढ़ा और केवल उन्हीं का रिवीजन किया, तब जाकर जो है वो सिलेक्शन होता है। आप लोगों का सिलेक्शन भी होगा। मैं नहीं जानता कि आप में से किस किस का सिलेक्शन होगा, लेकिन मैं इतना जरूर जानता हूं कि इस बार जब एग्जाम होगा तो कट ऑफ जो है वो 300 से नीचे नहीं रहेगी। बोला कैसे? वो ये ऐसे, क्योंकि सब आप में से जो रेगुलर देख रहे हैं, मैं उन सभी की बात करूंगा, वो सभी जब पेपर में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेंगे तो निश्चित रूप से जो हिंदी का स्कोर है वो एवरेज 125 क्वेश्चन हर अभ्यर्थी इस चैनल से सही करके आएगा। यकीन माने, अभी तक तो क्लासेस चल रही है, अभी तक तो रिवीजन क्लासेस भी जब एग्जाम के विज्ञप्ति के बाद आएंगी। इसके अलावा व्याकरण जो है वो प्रश्नोत्तरी स्टार्ट करने जा रहे हैं, साहित्य प्रश्नोत्तरी स्टार्ट करने जा रहे हैं, और काव्य शास्त्र को लेकर भी बहुत जल्द आपको गुड न्यूज दूंगा कि कब स्टार्ट करेंगे। यानी कुल मिला के इस चैनल पर आपको संपूर्ण, चाहे वो सेकंड ग्रेड हो, चाहे वो स्कूल व्याख्याता हो, कंप्लीट कोर्स होगा, निश्चिंत रहें। अब रही बात कुछ अभ्यर्थियों की, मैं आज बाद में स्टार्ट करूंगा, पहले इस ध्यान से सुने। कुछ लोग जल्दी से निकाल लेते हैं क्लास, है ना। तो कुछ अभ्यर्थी जैसे कल वो बहन जी मैसेज कर रहे थे, सर क्लास छोटी छोटी दिया करो, घर का काम होता है। ये 40 पे 50 मिनट की क्लास नहीं दूंगा तो पार नहीं पड़ेगी, और आधे आधे घंटे की क्लास देकर सिर्फ टाइम पास नहीं करना है। आप समझें इस बात को, क्योंकि मुझे ज़्यादा क्लासेस देने का शौक नहीं है, मुझे कंटेंट ज़बरदस्त देने का शौक है। और बहुत जल्द आपको मैं जो एक सरप्राइज भी दूंगा, और उससे आपको ये अंदाजा होगा कि सर केवल और केवल वीडियोस व्यूज के लालची नहीं है, बल्कि बिल्कुल मैं बता दूं, मैं पैसे का नहीं, मैं नाम का भूखा हूं। यूं समझ सकते हैं आप, मुझे नाम चाहिए, पैसे से ज़्यादा नाम कीमती होता है। समझ गए आप बात? तो आप तैयारी करें, टाइम निकालें। अगर आप दिन में एक दो घंटा नहीं निकाल सकते, घर के कामों में बिजी हो, तो फिर आप बिजी रहिए, आप तैयारी छोड़ दीजिए। ये बात कड़वी जरूर लगेगी, मगर ये सत्य है। तैयारी करनी पड़ेगी, समय निकालना पड़ेगा। हम भी तो हमारे घर में समय निकालते हैं, स्कूल का काम भी करते हैं, जो घर के काम भी करते हैं, आप लोगों के लिए चार चार घंटे बैठते हैं, तब जाकर ये कंटेंट तैयार होता है। आपको पता है, ये जो आप देख रहे हैं भारतेंदु युग की विशेषताएं, इनमें भी कितना कंपैरिजन करना पड़ता है। पहले देखना पड़ता है कि बच्चों को जो है हम जब ये क्लास पढ़ाएं तो उनको तुरंत याद हो जाए। मतलब जिसका आईक्यू लेवल सिक्सटी के आसपास है उस बच्चे को भी ये पता होना चाहिए कि भाई हाँ सर ने ये चीज समझाई है, तब जाकर क्लास तैयार होती है बढ़िया। तो ये चीज है, तो आप पढ़ें, टाइम निकालें थोड़ा सा। और रही बात सर नोट्स लिखने का टाइम दिया करो, मैंने आपको पहले भी कह दिया नोट्स आपको टेस्ट सीरीज के साथ निःशुल्क अवेलेबल करवा दिए हैं। अब अगर आप इतना भी नहीं कर सकते तो फिर अब देखो सब कुछ तो मैं नहीं कर सकता, आपको बुरा लगेगा इस चीज को लेकर, उसके लिए मैं क्षमा चाहता हूं। लेकिन थोड़ा बहुत आपको बोल दिया कि आप मेरे हिसाब से पढ़ रहे हो तो टेस्ट सीरीज स्टार्ट होने वाली है, जल्दी से जल्दी टेस्ट सीरीज परचेज करें, नोट्स उसमें साथ में रिविजन करें। ये आधुनिक काल शुरू हो चुका है, आदिकाल भक्तिकाल रीतिकाल नहीं है, ये आधुनिक काल है, यहाँ रचनाओं का खेल इतना भारी पड़ेगा, इसीलिए कह रहा हूं रिवीजन कीजिए, लिखिए, जो एक्स्ट्रा लिखा रहा हूं वो लिखिए। चलिए, तो भारतेंदु युग की शुरुआत करने से पहले मैं आपको ले जाऊंगा थोड़ा सा बैक। बैक मैंने आपको कल कहा था कि थोड़ा बहुत इनके बारे में बताऊंगा। जैसे एक रचना है इंशा अल्लाह खां की, आपने कल पढ़ा था, इंशा अल्लाह खां की रचना है जो रानी केतकी की कहानी नाम से जानी जाती है, उदयभान चरित्र। मैंने आपको कल बताया था कि तीन किलो की केतली उदयभान लेकर चला। इस रचना के बारे में मान लो दो प्रश्न और बनते हैं, वो प्रश्न आज तक कभी एग्जाम में आए नहीं है, लेकिन नेट में एक बार पूछा गया है कि हिंदी की क्या है, हिंदी की पहली, हिंदी की पहली लिखित गद्य कथा कौन सी है? हिंदी की पहली लिखित गद्य कहानी वो यही रानी केतकी की कहानी है। ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है। हिंदी की पहली लिखित गद्य कथा कौन सी है, तो वो इंशा अल्लाह की ये कहानी है। दूसरा प्रश्न ये बोलते हैं कि खड़ी बोली गद्य साहित्य, भाई खड़ी बोली का गद्य साहित्य, खड़ी बोली गद्य साहित्य में लौकिक श्रृंगार में प्रेमाख्यानक परंपरा की सूत्रपात। आप जानते हैं कि जो प्रेमाख्यान परंपरा है, है ना, प्रेमाख्यान, जो प्रेमाख्यान है, आपको पता है सूफी काव्य जो लिखा गया वो अवधि वगैरह में था, है ना, लेकिन खड़ी बोली में प्रेमाख्यान लिखने का जो एक प्रचलन था वो सबसे पहले आपको इसी रचना में दिखाई देता है, खड़ी बोली। क्योंकि हम प्रेमाख्यान शब्द आते ही हमारा दिमाग सूफी काव्य की ओर जाएगा, लेकिन इस खड़ी बोली शब्द पर गौर करिएगा, खड़ी बोली में लिखित खड़ी बोली और वो भी गद्य साहित्य। गद्य साहित्य क्यों? क्योंकि आप जानता ही, आप जानते हैं कि ये शुरुआती दौर चल रहा है और भारतेंदु युग का जो शुरुआती दौर था वहां पर जो है वो गद्य का ही खेल है सारा, ठीक है ना, क्योंकि पद्य में तो सीधी सी बात है, भाषा कौन सी है, अभी तक ब्रज ही चल रही थी, और रस कौन सा चल रहा था, अभी श्रृंगार रस ही चल रहा था, तो पद्य में तो ज्यादा अपने को टेंशन लेने की जरूरत ही नहीं है। ये सारी जो बातें हो रही है गद्य की हो रही है। तो रानी केतकी की कहानी खड़ी बोली गद्य साहित्य में लौकिक श्रृंगार में प्रेमाख्यान परंपरा का एक तरह से सूत्रपात था। तो ये दो बातें जरूर ध्यान रखना। इसके अलावा आपने आ, मतलब।
जो देखो रानी केतकी की कहानी का नाम जो आपने जाना, क्या जाना, उदयभान चरित जाना। इसी तरह से आगे एक जो नचिकेतोपाख्यान रचना है उसका नाम आपने क्या देखा, चंद्रावती देखा। लेकिन आप में से बहुत कम अभ्यर्थियों को यह पता है कि प्रेम सागर जो लल्लू लाल की रचना है, इसका दूसरा नाम है नागरी दसम। क्या नाम है इसका दूसरा नाम है? नागरी दसम। क्या नाम है? नागरी दसम। आपको अब तक चंद्रावती नचिकेतोपाख्यान के प्रश्न मिल चुके हैं एग्जाम में, आपको अब तक रानी केतकी की कहानी, उदयभान चरित के प्रश्न आपको काफी एग्जाम में मिल चुके हैं। लेकिन अब की बार ऐसा भी तो हो सकता है वो इन्हीं चार रचनाओं को, नचिकेतोपाख्यान, प्रेमा, प्रेम सागर और चंद अपने रानी केतकी की कहानी और एक रचना और दे दी, इन चारों रचनाओं को देख और देकर आपसे पूछे कि निम्न में से किस रचना का अन्य नाम जो है वो नागरी दसम है, तो आप सोच में पड़ जाओगे। लेकिन अब आप लोग सोच में नहीं पड़ोगे क्योंकि मैंने आपको बता दिया है इसका दूसरा नाम था नागरी दसम। ठीक है, इसके अलावा इन्होंने लाल चंद्रिका, बेताल पच्चीसी लिखी थी। लेकिन इनकी एक रचना और है दोस्तों जो, जो है माधव विलास नाम से। लल्लू लाल की काफी रचनाएं हैं जिसमें से एक रचना है माधव विलास। याद रखना, माधव विलास नाम की रचना एक और भी आएगी आगे, तो इसीलिए मुझे बताना बहुत जरूरी था। ये जो लल्लू लाल ने माधव विलास लिखा था, ये इनका एक चंपू काव्य है। क्या है ये? इनका एक चंपू काव्य कहा जाता है। तो ये दो तीन बातें ध्यान रखना। उसके बाद आप देखो सदल मिश्र के बारे में ज्यादा कुछ नहीं है। नचिकेतोपाख्यान चंद्रावती नाम से जाना जाता है, ये बातें हमने पढ़ ली थी। इनकी एक रचना है रामचरित्र। इन्होंने भी रामचरित्र नाम से एक रचना लिखी थी, लेकिन उस रामचरित्र में आध्यात्म रामायण पर आधारित, यानी ये जो रामचरित्र नाम का ग्रंथ है, ये जो रामचरित्र नाम का ग्रंथ है, रामचरित्र नाम का, ये जो है वो आध्यात्म रामायण, आध्यात्म रामायण पर जो है वो आधारित है। समझ गए आप बात? आध्यात्म रामायण पर आधारित है। क्लियर बात है? आगे च-, अब चलते हैं अपने मूल क्लास की ओर। आइए, तो दो तीन बातें मैंने आपको ऐड करा दी। मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि इन चारों में से अगर प्रश्न आएगा ना एग्जाम में, तो आपको, आ, दूर कोई सी किताब पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। जैसे आप में से बहुत से साथी पूछते हैं, सर ये जो आपके, आ, जो नोट्स हैं, क्या सर इनके अलावा कुछ पढ़ने की जरूरत पड़ेगी क्या? मैं आपसे यूं कह सकता हूं, देखो मैं डायरेक्ट तो कैसे बोलूं कि ये कह, भाई मैं ये कह सकता हूं कि महत्वपूर्ण है, इंपॉर्टेंट है। नोट्स, नोट्स का मतलब क्या होता है? नोट्स का मतलब होता है सार संग्रह। सार संग्रह का मतलब मैं आपसे ये कहता हूं कि आप भी तो एमए स्नातकोत्तर हो, आप भी तो पढ़े लिखे हो, हो कि नहीं हो आप पढ़े लिखे, आप भी तो आ, मतलब कुछ दो दो तीन तीन साल साल चार चार साल से तैयारी कर रहे हो, कुछ फ्रेशर है वो भी तो एमए तो भाई एमए तो सबके की भी है। आप लोग कोई सी भी किताब उठा लो, मैं ये नहीं कहता कि ये किताब उठाओ, मैं आपसे कह रहा हूं आप कोई सी भी किताब उठा लो, आपके पास जो गाइड है वो उठा लो, आपको किसी ने कोई किताब बता रखी है फलानी फलानी की ये किताब उठा लो, कोई सी भी उठा लो, मैं क्या बोल रहा हूं, कोई सी भी किताब उठा लो, किसी भी किताब। हालांकि अब कोई सर्वनामों में चला जाएगा, बोलो सर कोई सर्वनाम तो पुरुष के लिए होता है, आप कोई कैसे, किसी भी किताब को उठा लो, ऐसा बोलना चाहिए। हाँ मुझे पता है व्याकरणाचार्य बैठे मेरे सामने, आगे सुनो मेरी बात, किसी भी किताब को उठा लो, चलो।
आप उठा के एनालिसिस कर लो मेरे नोट्स का कि उसमें जो है वो अपने नोट्स में है कि नहीं है। आपको लगेगा यार जो नो हम पढ़ रहे हैं ना उससे तो सर ने एक्स्ट्रा दे रखा है और कम पेज में, और कम पेज में, इसलिए आपको नोट्स प्रिंट निकलवाने के लिए बोल रहा हूं। फोन मैसेज करने की जरूरत नहीं, हिंदी पॉइंट एप्लीकेशन है, डाउनलोड करो, स्टोर में जाओ, जो अच्छी लगे वो एक ले लो। नोट्स मैंने सारे में अवेलेबल करवाए। चलिए अब आप देखिए भारतेंदु युग की विशेषताएं, विशेषताएं कहूं, प्रवृत्तियां करूं, इनकी बात करते हैं। सबसे पहले भारतेंदु युग में सबसे इंपॉर्टेंट चीज है राष्ट्रीय जागरण का स्वर था। रीतिकाल जो दरबारी काव्य था उसका अंत था और भारतेंदु यानी आधुनिक काल का उदय एक नव जागरण था। क्या था? एक नव जागरण था, पुनर्जागरण था राष्ट्रीय। अब जो उस वक्त जो राजा सामंत उनके अत्याचार वगैरह को पढ़ने को मिलता था, ठीक है, या धार्मिक रूप से आपस में जो कट्टरता देखने को मिलती थी वो समाप्त हो रहा था। अब असली जड़ कौन थे? अंग्रेज, ठीक है ना। वो हमें बार बार जो है वो हमारा यूं कहते हैं गरीब, एक तो गरीबी सबसे बड़ा अभिशाप, और उस पर भी उन लोगों ने जैसे स्ट्रॉ लगा लगा के हमारी सारी जो वो कहते हैं ना कि जीवनी शक्ति को चूस लिया। जो देश सोने की चिड़िया कहलाता था उस देश को चूसने का काम जो है कहीं ना कहीं अंग्रेजों ने किया था। आप जानते हैं राष्ट्रीय जागरण का स्वर आपको देखने को मिला, लेकिन ये राष्ट्रीय जागरण का स्वर अपने, ये राष्ट्रीय जागरण का पूर्व रूप देखने को मिल रहा है, पूर्वाभास है। ये राष्ट्रीय जागरण अपने को एकदम अपने प्रचंड रूप में कब दिखाई देगा? तो वो द्विवेदी काल जब आएगा तब द्विवेदी युग में आपको ये अपने प्रचंड रूप में दिखाई देगा। श्रृंगार रस का चित्रण बिल्कुल था, क्योंकि साहब अभी भी जो है पद्य की भाषा जो है वो पद्य की भाषा क्या थी? ब्रज ही थी। पद्य की भाषा क्या थी? ब्रज थी, ठीक है। तो जब ब्रज थी, ये लो साहब ब्रज भाषा की प्रधानता, तो ये दोनों पॉइंट तो सेम ही हो गए। अब जब श्रृंगार रस है, ब्रज भाषा है, तो ऑब्वियसली प्रकृति का वर्णन भी कहीं ना कहीं हम आलंबन उद्दीपन रूप पढ़ते आए हैं, ये होता था। फिर यहां पर एक चीज और मिल जाएगी, क्या मिलेगी? नहीं, ये दो चीजें मिल रही हैं। श्रृंगार रस का चित्रण है तो ऑब्वियसली ब्रज भाषा तो होगा ही होगा, क्लियर बात है। हास्य व्यंग्य की प्रधानता, बिल्कुल प्रताप नारायण मिश्र, आप जानते हैं प्रताप नारायण मिश्र, भौं भौं, नाक, दांत, मूछ, पेट, आंख, इन पर इस प्रकार हास्य व्यंग्य निबंध लिखे थे।
टैक्स की भयंकरता, साहब टैक्स तो राजतंत्र में भी बहुत था, ठीक है ना। हम अक्सर सुनते आए हैं कि राजतंत्र बेकार था, बेकार था। हो सकता है कमियां सब में होती है, लोकतंत्र राजतंत्र सब, हम उन पर चर्चा नहीं, लेकिन एक सोच के देखिए टैक्स की भयंकरता कैसे आई। यह कहता था मुझे एक रुपया चाहिए राज्य को चलाने के लिए, ये अपने नीचे वाले से दो रुपए मांग रहा है, ये तीन रुपए मांग रहा है, ये चार रुपए मांग रहा है, और जनता के पास टोटली पांच रुपए आ रहे हैं, उसमें से वो चार रुपए दे रही है, तो ऑब्वियसली यहां तो एक रुपया ही पहुंच रहा है और यहां से जा रहे पांच रुपए। ये बीच में जो कड़ी थी, जिसे आज हम बोलते हैं कि भाई बीच में राजीव गांधी ने एक बार कहा था कि हम यहां से एक रुपया भेजते हैं और वहां तक गरीबों तक सिर्फ पच्चीस पैसे चले जाते हैं, तो पांच पैसे जाते हैं, पच्चीस पैसे, ऐसा कुछ बोला था। तो वही चीज बीच में जो है ना वो खराब कर रहे थे, इसीलिए टैक्स की भयंकरता बड़ी ज्यादा। आपने पढ़ा भी है, अंग्रेज मांगते थे राजा से, राजा मांगता सामंतों से, कहता था भाई लेके आओ, और वो तो टैक्स से जनता जो है मार खा रही थी। और ये विशेषता आपको सिर्फ भारतेंदु काल में ही देखने को मिलेगी, द्विवेदी काल में आपको देखने को नहीं मिलेगी। लोकहित, लोकहित से पहले हमें क्या जानना जरूरी है? लोकहित से पहले आपको यह जानना जरूरी है कि सामाजिक जो है, समाज की दुर्दशा का चित्रण। बिल्कुल आप इसे यूं कह सकते हो, सामाजिक समस्याएं, सामाजिक समस्या जितनी भी थी उनका चित्रण भी इन्होंने किया। क्या चित्रण? बाल विवाह भी था, नारी शिक्षा को लेकर भी सामाजिक समस्या थी, इस बात को आप समझ भी सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा विधवा, विधवा विवाह, ठीक है, बाल विवाह, विधवा विवाह, नारी शिक्षा, इसके अलावा जैसे धार्मिक संकीर्णता, क्या यहां पे धार्मिक जो है एकता हो गई थी क्या? नहीं, नहीं, हो ही नहीं सकता, आज तक नहीं हुई है। धार्मिक संकीर्णता, बहुत अच्छा शब्द देखिए, संकीर्णता। केवल धर्म के नाम पर लड़ने वाले केवल संकीर्ण सोच के हो सकते हैं। धार्मिक संकीर्णता है। धर्म क्या सिखाता है? धर्म यानी नियम। मैं तो अपने hindi sahitya का अकॉर्डिंग, धर्म यानी नियम, किसी भी नियम का पालन कर रहे हो वही तो हमारा धर्म है। एक गरीब जो रोज सुबह नौ से लेकर पांच बजे मजदूरी करने जाता है उसका वही धर्म है। एक शिक्षक जो रोज अपने शाम पट पर, सफेद पट पर आकर बच्चों को पढ़ाता है, वो उसका क्या है? धर्म है। हमारा धर्म से मेरी तो परिभाषा यही है, मेरा मानना तो धर्म यही है, धार्मिक संकीर्णता। और हमारे धर्म पर जब चोट होती है तो हमें पीड़ा भी होती है, तो हमारा ही धर्म। तो यहां पर धार्मिक संकीर्णता, संकीर्णता का मतलब क्या है? संकीर्णता मतलब दूसरे को नीचे दिखाना, उस मजदूर की मजदूरी को नीचे दिखाना। बोले हट तू मजदूरी करता है, हट तू चपरासी है, हट तू ये है वो है। अरे साहब वो अपना कर्म कर रहा है, वो अपना कर्म कर रहा है, उसका वही धर्म है, उसमें क्या नीचा दिखाना क्या ऊंचा दिखाना। और एक बार, एक बार मैं छोटी सी चीज मुझे याद आ गई, एक बार मैंने अपने प्रिंसिपल साहब से, उदयपुर में प्रिंसिपल साहब हैं हमारे, मैं पिछले स्कूल की बात कर, मैंने सर से ऐसा बोला, मैंने कहा सर अब की बार मतलब फर्स्ट ग्रेड जो है वो देते हैं। तो जब मैं यूट्यूब पे क्लासेस दे रहा था तो उन्होंने मुझे एक बात बोली, अच्छी लगी मुझे बात। उन्होंने मुझे बोली, उनका नाम है मीठा लाल जी लोहार, मैं आपको बता देता हूं। उन्होंने मुझे एक बात बोली, बोला देखो ये ग्रेड में कभी नहीं उलझना चाहिए, ग्रेड में कभी नहीं उलझना चाहिए। बोला आप सेकंड ग्रेड हो, मैं प्रिंसिपल हूं, मेरे ऊपर डीओ, सीबीओ, जेडी, यूं करते करते ये हर किसी व्यक्ति के ऊपर कोई ना कोई पद जरूर मिलेगा। तो ग्रेड में, बल्कि अपने व्यक्तित्व को इतना अच्छा उभारो कि आपका ग्रेड कोई सी भी हो मायने ही नहीं रखता, आपका नाम मायने रखता हो। यह सबसे बड़ी चीज होती है। और ऐसा आज यूट्यूब पे देखने को मिलता है, बहुत से अच्छे अच्छे टीचर्स हैं जो इस तरह से प्रयास कर रहे हैं, ग्रेड मायने नहीं रखता है। तो वैसे ही धार्मिक संकीर्णता कैसी थी, दूसरों को नीचा दिखाने के, आप श्रेष्ठ हो उसमें आपत्ति नहीं है, लेकिन आप ये कहो कि वो निम्न है, इससे आपत्ति है, इससे आपत्ति है। भक्ति भावना, बिल्कुल यहां भारतेंदु को आप देखेंगे कि उन्होंने कुछ जैसे भक्तवच्छावली जैसे टाइप से बहुत से निबंध लिखे हैं। एक बहुत बढ़िया रचना है जो अभी फर्स्ट ग्रेड में पूछी गई थी, उत्तरार्ध भक्तमाल, है ना। तो भक्ति से मतलब भक्ति भावना अभी तक हटी नहीं थी भाई, भक्ति तो साथ साथ में रहेगी। पर जो प्रगतिवादी कवि हैं वो प्रयोगवादी कहते हैं कि फूल फूल से प्यार करो मगर झरे तो झर जाने दो। समझो, प्रयोगवादी कहते हैं फूल से प्यार करो झरे तो झरना, यानी वो अपने आप को एकदम यथार्थवादी मानते हैं, फिर भी कहीं ना कहीं उनमें उस यथार्थवाद में भी भक्ति का उदय जो है मैं आपको दिखा सकता हूं कि देखिए इस यथार्थवाद में भी आपको कहीं ना कहीं भक्ति दिखाई देगी। भक्ति भावना, बिल्कुल आपको ऐसी रचना बताएंगे जो भक्ति भावना से परिपूर्ण रचनाएं हैं, तो इसका मतलब भक्ति भावना भी विद्यमान थी, क्योंकि प्रकृति से परिपूर्ण रचनाएं भी लिखी हुई है, तो इसका मतलब प्रकृति वर्णन भी देखने को मिलता है। समस्या पूर्ति, समस्या पूर्ति आप बोलोगे सर ये समस्या पूर्ति क्या होती है, आपके दिमाग में ऐसा आएगा समस्या पूर्ति क्या होती है, चलो आप बताते हैं। समस्या पूर्ति आपको, आपने ये शब्द सुना है आंसू लेखन, आपने ये शब्द सुना है आंसू लेखन। आंसू लेखन में मैंने इलेवेंथ क्लास में जो है वो निबंध प्रतियोगिता, आंसू निबंध प्रतियोगिता में प्रथम स्थान प्राप्त किया था, इसलिए मुझे पता है। शाबाशी नहीं दोगे? शाबाश। हाँ, आपका वेट थोड़ी करूंगा, मैं खुद भी दे लेता हूं कई बार, क्यों अपने हाथ लंबे हैं कानून की तरह, इसलिए शाबाशी खुद ही दे लेता हूं। आंसू लेखन ऐसी ही समस्या पूर्ति थी, एक समस्या होती थी पहली पंक्ति में, दूसरी पंक्ति में सॉल्यूशन होता था। और भाई साहब इस समस्या पूर्ति में भारतेंदु ने दो समस्याएं रखी।
और हमारे अंबिका दत्त जी ने क्या किया, अंबिका दत्त ने, अंबिका दत्त, अंबिका कट्ठे है, अंबिका अट्ठे है, याद रखना, इससे मैं आपको इनका जन्म बता दूंगा। अंबिका कट्ठे है, अंबिका अट्ठे है, तो यूं इससे जन्म। तो अंबिका दत्त ने क्या किया था, वो समस्या पूर्ति कर दी, समस्या की पूर्ति कर दी। इसीलिए इनको आपको पता होगा सुकवि कहा जाता है। अक्सर हम लोग रट लेते हैं साहब इसको सुकवि कहा जाता है, अरे भाई कहा क्यों जाता है ये तो बता दे। अंबिका दत्त ने भारतेंदु द्वारा दिखी गई रानी विक्टोरिया से संबंधित एक दो समस्या पूर्ति थी, समस्या पूर्ति कर दी। उसके बाद से इनको क्या कहा जाने लगा, सुकवि कहा जाने लगा। परंपरागत छंदों का प्रयोग, बिल्कुल भाई क्यों नहीं होगा, मुझे बताओ भाषा कौन सी चल रही थी, ब्रज रस कौन सा चल रहा था, श्रृंगार। अभी तक जो पद्य में जो है वो चेंज हुआ ही नहीं था, तो छंद भी कौन से होंगे, परंपरागत होंगे, नवीन छंद होंगे नहीं। मैं आपको क्या कह रहा हूं साहब, साहित्य रटने की चीज नहीं है, साहित्य समझने की चीज है। मैं साहित्य को रटने की बजाय समझने का पक्षपाती हूं, साहित्य रटने की चीज नहीं। तो परंपरागत छंदों का प्रयोग हो रहा था, ठीक है। मातृभाषा उत्थान, बिल्कुल मातृभाषा जो बोलने, जो अपनी दैनिक दिनचर्या की भाषा थी, उसको उत्थान के लिए प्रयास किए जा रहे थे। पुलिस तंत्र में व्याप्त भ्रष्टाचार बिल्कुल था। कैसे था? क्योंकि अब कहीं ना कहीं दरबारी संस्कृति जो है वो पाश्चात्यकृत हो रही थी, देखा जाए तो अंग्रेजों का जो है प्रभाव बढ़ता जा रहा था। अब ऐसी जगह पर आ, मतलब जो यूं कह सकते हैं कि जो थोड़े से उद्दंड प्रवृत्ति के व्यक्ति थे या जिनकी सोच उद्दंड थी और जो थोड़े बलशाली थे, श्रेष्ठ अपने आप को समझते थे, उन लोगों ने क्या ज्वाइन कर लिया, पुलिस तंत्र। अब वो गरीबों को निचोड़ते थे और वहां से टैक्स लेकर अंग्रेजों तक पहुंचाते थे। उनसे जो मतलब चालान वगैरह काटते थे वो क्या कहां पहुंचता था, आगे पहुंचता था। तो भाई साहब पुलिस तंत्र में व्याप्त भ्रष्टाचार था, गरीब परेशान हो गए कि यार जिसको हमने रक्षक समझा वो हमारा भक्षक बनता जा रहा है। तो यहां पे पुलिस तंत्र में भी व्याप्त भ्रष्टाचार है। और आत्मगौरव का बोध, बिल्कुल अभी जब हम कवियों में प्रवेश करेंगे तब आपको बताएंगे, ऐसी रचनाएं लिखी गई जो आत्मगौरव से परिपूर्ण है, आत्मगौरव से परिपूर्ण है, जो ऐतिहासिक परिदृश्य को साथ लेकर चलती है। तो ये कुछ भारतेंदु युग की कुछ विशेषताएं हैं। अब आते हैं एक नंबर पे, सबसे पहले आप देख सकते हैं, और वो क्या व्यक्ति है, वो है अपने भारतेंदु हरिश्चंद्र। भारतेंदु हरिश्चंद्र को हम पढ़ेंगे तो आप जैसा कि हम कल इस पर तो कोई पचास बार जिद कर चुके हैं, जिद सॉरी चर्चा कर चुके हैं कि इनका जन्म अठारह सौ पचास में हुआ था और निधन अठारह सौ पचासी में हुआ था, पचासी। यार ये ये वास्तव में कमाल के थे।
ये कमाल के थे। मैं जब पढ़ रहा था गद्य साहित्य, तो मतलब गद्य साहित्य की थ्योरी पढ़ते पढ़ते यूं आया कि अगर जो ये गद्य साहित्य जो मतलब जिस प्रकार से शिव प्रसाद सितारे हिंद, लक्ष्मण सिंह, उधर वो गारसा तासी जो है वो उर्दू का समर्थक था, हिंदी को कहता था, हिंदी को क्या कहता था, एकदम गंवारू या भद्दी भाषा ऐसा बोलता था, है ना। वो वही गारसा तासी, हाँ बिल्कुल, जो है माँ के माथे पे लगी बिंदी अच्छी लगती है कुछ, इसलिए भी हमें हिंदी अच्छी लगती है, और जो हिंदी को गाली देगा वो हमें बिल्कुल पसंद नहीं आएगा, भले ही उसने हिंदी साहित्य का पहला इतिहास लिखा था गारसा तासी, है ना, इस्तवारदा ललित ये हिंदुस्तानी लिखने वाला व्यक्ति भी अगर हिंदी को गाली देगा तो हमें पसंद नहीं आएगा। तो वो, वो व्यक्ति, उन सबको मैंने पढ़ा, पढ़ते पढ़ते एक चीज़ निकल आती है कि वो बताते हैं किस प्रकार से जो है अपने सदा सुखलाल नियाज हैं, लक्ष्मण सिंह हैं, इसी प्रकार से शिव प्रसाद सितारे हिंद हैं, ये करते, लेकिन बाद में अयोध्या प्रसाद खत्री आंदोलन चलाते हैं हिंदी को लेकर। फिर आते हैं महावीर प्रसाद द्विवेदी। ये एक महावीर प्रसाद द्विवेदी का जो प्रवेश होता है ये इतना श्रेष्ठ होता है, इतना बढ़िया होता है कि वो लिखते हैं, रामचंद्र शुक्ल लिखते हैं कि अगर महावीर प्रसाद द्विवेदी इस हिंदी के आंदोलन में खड़े नहीं होते और नहीं आते तो जो आज आप पढ़ रहे हो ना इतनी शुद्ध परिष्कृत हिंदी, वो रूप हमें देखने को कभी नहीं मिलता। उसमें मतलब कहीं ना कहीं ब्रज ब्रज शब्द थे, तुकबंदियां नहीं थी हिंदी में, लेकिन महावीर प्रसाद द्विवेदी ने यूं मान लो छलनी लेके बैठे थे और बढ़िया हिंदी, शुद्ध परिष्कृत हिंदी जो है वो हमारे सामने लाकर रख दी। उसको मिक्स नहीं रहने दिया कि ब्रज भी आ गई, ये आ गया, नहीं, ऐसा नहीं आने दिया, उसको अलग कर दिया। ठीक है, हमने और भाषाओं से शब्द लिए हैं, ऐसी कोई बात नहीं है, लेकिन मतलब बढ़िया रूप जो दिया महावीर प्रसाद द्विवेदी ने। फिर वो बताते हैं गद्य का विकास करने में जो सबसे ज्यादा विकास जिस चीज का हुआ वो है उपन्यास विधा। उपन्यास विधा का विकास होने के पीछे कारण क्या? क्योंकि भाई साहब उस वक्त मुंशी प्रेमचंद प्रवेश कर चुके थे, और मुंशी प्रेमचंद तो अपने आप में वो कहता है ना कि एक ब्रांड है, एक नाम है, मसीजीवी हैं, समझ रहे हो आप बात। तो यूं पढ़ते हैं कि देखो उस उस आंदोलन में ये आदमी थे, फिर ये प्रवेश करे, मतलब इतने दिग्गज थे। उन लोगों ने जब इतनी अच्छी अच्छी बातें लिखी है और आज हम लोग थोड़ी सी दो चार किताबें पढ़कर उन लोगों पर भी क्वेश्चन मार्क उठाने लग गए, विडंबना है ये। चलिए, 1850 काशी उत्तर प्रदेश में इनका जन्म हुआ था। इनके काव्य गुरु थे लोकनाथ। इनके काव्य गुरु का नाम क्या था? लोकनाथ था। ये बात भी आपको याद रखने लायक बात है। इसके अलावा इनके पिता गोपाल चंद्र गिरधरदास, आप ये भी अच्छे से जानते भी हैं कि इनके पिता का नाम क्या था, गोपाल चंद्र गिरधरदास, ठीक है। इसके अलावा आप देखेंगे कि आगे लिखा हुआ है कि डॉक्टर नगेंद्र क्या कहते हैं। डॉक्टर नगेंद्र कहते हैं कि उस समय में पत्रकारों और साहित्यकारों ने क्या किया, 1880 की बात है, इनको भारतेंदु की उपाधि दी थी। हरिश्चंद्र को किस नाम, किसकी उपाधि दी थी? भारतेंदु की उपाधि दी। जबकि एक, एक किंवदंती है या फिर वास्तविकता है, कुछ किताबों में लिखा हुआ मिलता है कि क्या हुआ था, अंग्रेजों ने क्या किया था, जो राजा शिव प्रसाद थे, राजा शिव प्रसाद थे, इनको एक उपाधि दी थी, आप सबको पता है, सितारे हिंद। क्या उपाधि दी थी? शिव प्रसाद को सितारे हिंद की उपाधि दी थी। तो आम जनता, जिसमें भारतेंदु बहुत प्रचलित थे, है ना, आम जनता ने इस उपाधि की प्रतिक्रिया स्वरूप जो है, आ, भाई आम जनता में फिर क्या हुआ, पत्रकार साहित्यकार, भाई आम जनता की बात तो कहां तक पहुंचेगी, किताबों तक, तो उनका नेतृत्व तो किसी पत्रकारों और साहित्यकारों ने किया था, तो उन्होंने इस उपाधि की प्रतिक्रिया स्वरूप जो हरिश्चंद्र को किसकी उपाधि दी थी, भारतेंदु की जो है उपाधि दी थी। ये बात बहुत बढ़िया बात बताई ना आपको। अब आता है कि सर इसका मतलब ये दुश्मन थे, अरे नहीं, शिव प्रसाद जी सितारे हिंद को तो भारतेंदु हरिश्चंद्र अपना गुरु मानते थे, ये तो काव्य गुरु हैं, लेकिन शिव प्रसाद सितारे हिंद को तो भारतेंदु अपना गुरु मानते थे। तो इसका मतलब ये नहीं है कि इनमें लड़ाई थी, बल्कि ये है कि ठीक है अंग्रेजों ने इनको दी, तो अपने भारतेंदु तो बहुत विद्वान थे और थे यार, 35 साल में उन्होंने कितनी रचनाएं लिख दी, तो विद्वान तो थे ही। तो इसलिए शिव प्रसाद सितारे हिंद की प्रतिक्रिया स्वरूप भारतेंदु को भी जो है, हरिश्चंद्र को भारतेंदु की उपाधि मिली। और ये उपाधि ऐसी रूढ़ हुई कि आज हम हरिश्चंद्र की बजाय भारतेंदु ना, अगर पूछ लेना कि ये रचना किसकी है, और ऑप्शन में हरिश्चंद्र हो, मान लो सत्य हरिश्चंद्र किसकी रचना है, ऑप्शन में हरिश्चंद्र हो, मैं गारंटेड कर रहा हूं आधे से ज्यादा लोग गलती कर देंगे। क्यों? रूढ़ हो चुका है भारतेंदु, इतना गजब उपाधि ले गए। ये हिंदी गद्य के जन्मदाता कहे जाते हैं। हिंदी जो गद्य, खड़ी बोली में जो गद्य है, उसको सुचारू रूप से जो चलाने का श्रेय है वो इन्हीं को दिया जाता है। हिंदी लेखकों की समस्याओं का समाधान करने के लिए कविता वर्धिनी सभा, किस कौन से लिखी थी इन्होंने? कविता वर्धिनी सभा की स्थापना भी इन्होंने की थी। और की कब थी? देखो ये की थी 1870 काशी में। कब की थी? 1870 काशी में कविता वर्धिनी सभा की स्थापना की थी। इसके अलावा इन्होंने तदीय समाज की स्थापना भी की थी। तदीय समाज, तदीय समाज, तदीय समाज, त तिहत्तर, त तिहत्तर, त तिहत्तर, ठीक है। तो कविता वर्धिनी सभा 70 काशी में और तदीय समाज की जो है वो 1873 में की थी, और वो की थी तदीय समाज की स्थापना 73 में। लेकिन इन्होंने एक और भी की थी, पेनी रीडिंग क्लब। 1873 में ही इन्होंने पेनी रीडिंग क्लब, ये भी इन्हीं की द्वारा स्थापित है, ध्यान रखना, ये नाम लिख लेना, पेनी रीडिंग क्लब, तदीय समाज और कविता वर्धिनी सभा, ये तीनों जो संस्थाएं हैं उनके संस्थापक थे भारतेंदु हरिश्चंद्र। कौन थे? भारतेंदु हरिश्चंद्र, ठीक है ना।
अच्छा, एक चीज और आती है, मान लो ये जो उपाधि थी, ये जो भारतेंदु, ये जो भारतेंदु नाम की जो उपाधि थी, ये सबसे पहले कहते हैं कि पत्रकारों ने दी थी, साहित्यकारों ने दी थी, सब ये दी थी, लेकिन ये सबसे पहले ये उपाधि किस पत्रिका में दी थी ये तो बताओ। किसी में किसी तो लिखी, सार सुधा निधि, कौन सी पत्रिका है? सार सुधा निधि नामक पत्रिका में 1880, वहां पे सन तो लिखा हुआ था 1880, तो भारतेंदु को ये उपाधि जो है वो सार सु-, सुधा निधि पत्रिका में सबसे पहले 1880 में हरिश्चंद्र को भारतेंदु हरिश्चंद्र कहकर पुकारा गया था। भारतेंदु यानी भारतीय चांद, है ना, भारतीय चांद, इस बात का भी आप लोग विशेष ध्यान रखना, ठीक है। भारतेंदु को हिंदी, भारतेंदु को हिंदी काव्य का वैतालिक कहा जाता है, हिंदी काव्य का वैतालिक कहा जाता है। ये कुछ कोटेशन होते हैं वो ऐड कर लिया करो नोट्स में, ऊपर ऊपर लिख लिया करो, है ना। हिंदी काव्य का वैतालिक कहा जाता है, अच्छी चीज है। लगभग इन्होंने 70 काव्य जो हैं उनकी रचनाएं की थी। अब देखिए, श्रृंगार, भक्ति, प्रेम, समाज सुधार इनकी कविताओं का मूल वर्ण्य विषय, लेकिन ये क्या है? मूल वर्ण्य विषय है। लेकिन अगर मैं यूं कहूं कि इनका सर्वाधिक प्रमुख स्वर कौन सा है, तो वो ध्यान रखना इनका देशभक्ति है। इनके काव्य में जो प्रमुख स्वर है ना, वो देशभक्ति। ये तो वर्णन करने के विषय हैं। इसका मतलब ये होता है कि इन्होंने श्रृंगार पर भी लिखा है, भक्ति पर भी लिखा है, प्रेम पर भी लिखा है, समाज सुधार पर भी लिखा है, लेकिन सर्वाधिक प्रमुख स्वर जो है इनका वो देशभक्ति ही कहा जाएगा। इसके बाद ये आता है कि हिंदी प्रथम अभिनय, मतलब हिंदी का प्रथम अभिनीत नाटक जो है उसका नाम है जानकी मंगल, जो शीतला प्रसाद त्रिपाठी ने लिखा था। उसमें इन्होंने लक्ष्मण पात्र की भूमिका निभाई थी। तो ये आता ही रहता है लक्ष्मण पात्र की भूमिका का। उर्दू में ये किस नाम से लिखते थे? कल ये चीज आई थी शायद, यही मुझे देखनी पड़ेगी एक बार, मैं थोड़ा बैक जाऊंगा दोस्तों। मुझे कल ऐसा लगा था कि कहीं ना कहीं गड़बड़ हो रही थी। अच्छा है वो ये था, देखिए ये इसी कारण से मुझे कंफ्यूज हो रहा था कल। ये यहां पर क्या था, उर्दू में निसार नाम से लिखते थे, अब और वो भारतेंदु लिखते थे उर्दू में रसा नाम से लिखते थे। तो यहां क्या है कि कई बार क्या होता है, माइंड जो होता है ना, माइंड की भी एक लिमिट होती है, वो कई बार क्या है कि ठीक से चलता नहीं, हैंग हो जाता है। तो कल मुझे वो ये चीज कंफ्यूज कर रही थी, मैंने सोचा ऐसा ऐसा कहीं ना कहीं पढ़ा था। और ये गलतियां है ना, ये किसी से भी हो सकती है, इस बात का विशेष ध्यान रखना।
कोई बड़े से बड़े विद्वान, आज तक का इतिहास है, खैर आज तक का इतिहास क्या, कभी ये पेपर भी ऐसा नहीं बनाते कि डेढ़ सौ में से एक भी प्रश्न डिलीट नहीं हो, हमेशा इनके डिलीट होते हैं, ठीक है। अगर बाई चांस कभी गलती से बन भी गया हो तो भी गारंटेड बोल रहा हूं कि बट्टे में से बट्टा सही करने वाले कभी नहीं मिलते हैं, है ना। तो ये उर्दू में रसा नाम से लिखते थे। इन्होंने वल्लभाचार्य द्वारा पुष्टि मार्ग में दीक्षा भी ग्रहण की थी। अब बताओ कहां से इनसे, इन पर से ब्रज भाषा का प्रभाव जो है छूट जाता, बिल्कुल नहीं छूटता। इन्होंने वल्लभाचार्य द्वारा पुष्टि मार्ग में भी दीक्षा ग्रहण की थी और इनका प्रमुख व्यवसाय जो था वो क्या था? पत्रकारिता था। क्या था इनका प्रमुख व्यवसाय? पत्रकारिता था। आइए पत्रिकाओं में देखते हैं। तो सबसे पहले पत्रिकाओं में आप देखेंगे कवि वचन सुधा अठारह सौ अड़सठ। जैसा कि रामचंद्र शुक्ल ने कहा है कि भारतेंदु युग का जो समय है वो अठारह सौ अड़सठ से मानना चाहिए, और वो इसलिए मानना चाहिए क्योंकि अठारह सौ अड़सठ में ये कवि वचन सुधा आई थी। ये सबको याद है, लेकिन याद रखना ये मासिक भी थी, ये पाक्षिक भी थी, ये साप्ताहिक भी थी, ये तीनों रूपों में प्रचारित होती थी, मासिक, पाक्षिक और साप्ताहिक। फिर इनकी एक रचना आती है हरिश्चंद्र चंद्रिका। रचना क्या इसकी? पत्रिका हरिश्चंद्र चंद्रिका, ये थी मासिक। हरिश्चंद्र चंद्रिका मासिक तिहत्तर में, तिहत्तर में पेन रीडिंग क्लब और तदीय समाज की स्थापना हुई थी, भूलना मत, ठीक है। तिहत्तर में हरिश्चंद्र चंद्रिका मासिक थी। ये आठ अंकों तक तो हरिश्चंद्र मैगजीन नाम से थी, आठ अंक तक तो ये हरिश्चंद्र मैगजीन नाम से प्रकाशित होती रही। नौवें अंक में इसका नाम जो है आ, हरिश्चंद्र चंद्रिका कर दिया। तो ये कब से किया? नौवां अंक जगह है, पहली बार नौवें अंक का नाम हरिश्चंद्र चंद्रिका रखा था, ठीक है। रामचंद्र शुक्ल कहते हैं कि हिंदी गद्य का परिष्कृत रूप जो है पहले पहल इसी में प्राप्त होता है, शुद्ध परिष्कृत रूप। लेकिन रामचंद्र शुक्ल तो है ना इतना बोलते हैं कि अपन कंफ्यूज होते हैं कि कहां कहां क्या क्या, और एक एक शब्द चेंज कर करके बोलते हैं। हिंदी गद्य का परिष्कृत रूप पहले पहल इसी में प्राप्त होता है। फिर एक इनकी पत्रिका बाल बोधिनी अठारह सौ चौहत्तर, ये स्त्रियों से संबंधित है, ठीक है ना। बाल बोधिनी अठारह सौ चौहत्तर ये स्त्रियों से संबंधित है, बाल बोधिनी, लेकिन इसका बाल मतलब बालक नहीं है, बाल का मतलब बाला है, स्त्रियों से संबंधित। तीनों पत्रिकाएं काशी से प्रकाशित होती थी, तो ये भी आप याद रखना, काशी से प्रकाशित होती थी। एआरसी कहते हैं कि जिस प्यारी हिंदी को देश ने अपनी विभूति समझा, जिसको जनता ने उत्कंठा पूर्वक दौड़कर अपनाया, उसका दर्शन चंद्रिका में हुआ। यानी जिस हिंदी को देश ने अपनी विभूति समझा, जिस हिंदी को देश ने अपनी भाषा समझा, उसका पहले पहल आपको जो है वो वर्णन जो दिखाई देता है वो हरिश्चंद्र चंद्रिका, उसके जो दर्शन होते हैं वो आपको चंद्रिका में, यानी चंद्रिका, हरिश्चंद्र चंद्रिका की जो भाषा थी या हरिश्चंद्र चंद्रिका में जिस हिंदी का प्रयोग किया गया था वही आम बोलचाल की भाषा बनती जा रही थी, है ना, क्योंकि लोग उसे अब समझने लग गए थे और उसी भाषा को पसंद करने लग गए थे। ठीक है, तो ये हो गई तीन पत्रिकाएं। फिर बात करते हैं जब भारतेंदु के नाटकों की, भारतेंदु के नाटकों की, तो इसमें बड़ा कंफ्यूजन चलता है और वो आज कंफ्यूजन भी दूर कर देंगे, है ना। कंफ्यूजन ये देखिए, मौलिक नाटक जो हैं वो आठ। अब इसमें क्या होता है कि कुछ आ, किताबें बोल रही है कि साहब मौलिक नाटक नौ होते हैं और मैंने बताया मौलिक नाटक आठ। सर हमने तो आज तक नौ ही पढ़ा है, सर आपने भी पिछली बार जब ट्रिक बताई थी तब नौ बताया था, तो मैंने कहा था बिल्कुल मैंने उन उस किताब के आधार पर क्या बता दिए, नौ बताए। तो सब है कितने, नौ है आठ है, सर्वमान्य रूप से तो बिल्कुल नौ ही माने जाते हैं। लेकिन एक चीज सोचिए, एक नाटक है यहां पर आठ ही है ना, मैंने आठ लिख रखे हैं। ये आप देखिए, ये पहले मैं क्लियर कर दूं कि कहां ये गड़बड़ है। फिर ये वो नाटक है सत्य हरिश्चंद्र अठारह सौ पचहत्तर। इस नाटक को, इस नाटक को किताबें जो है वो मौलिक में काउंट करती है। इसमें, इसको किसमें काउंट करती है, मौलिक में काउंट करती है। मुझे बताओ, और रामचंद्र शुक्ल जो हैं वो कहते हैं सत्य हरिश्चंद्र अनुदित है, मौलिक नहीं है, अनुदित है। तो मैंने इस पर विचार किया, मैंने कहा किसको सही माने, बहुमत तो उस और है, क्या रामचंद्र शुक्ल की साइड रहना चाहिए? तो मुझे लगा रहना चाहिए। कैसे वो बता देता हूं, फिर आप जो हैं वो डिसाइड कर लेना कि इस नाटक को आपको मौलिक में शामिल करोगे तो नौ हो जाएंगे वहां पर, और यहां नौ की जगह आठ हो जाएंगे, वो आप देख लें। ये देखिए बंगला नाटक का अनुवाद है। जब ये सत्य हरिश्चंद्र बंगला नाटक का अनुवाद है और इसमें असत्य पर सत्य की विजय बताई गई, जब ये अनुवाद है, जब ये किसी चीज का अनुवाद है, इसको लेकर तो किसी में भ्रांति है ही नहीं, ये तो क्लियर बात है कि ये बंगला नाटक का अनुवाद है, तो फिर ये मौलिक कैसे हुआ, फिर ये मौलिक कैसे होता है? तो ये सत्य हरिश्चंद्र को जिस जगह शामिल करोगे उस जगह ये शामिल हो जाएगा। ठीक है, तो पहले तो ये चीज है। अब मैं तो इसको इसी हिसाब से पढ़ाता आया हूं और मेरी तो ये ट्रिक भी आप देख सकते हैं। क्या ट्रिक है कि हिंसा और प्रेम तो, हिंसा और प्रेम तो श्री विभा देवी की अंधेर नगरी अंधेर नगरी का प्रताप है। ये लीजिए, मेरे पास तो ये आठ नाटक है। हिंसा और प्रेम, देखिए हिंसा नहीं करनी चाहिए, प्रेम करना चाहिए। हिंसा और प्रेम तो श्री विभा देवी की अंधेर नगरी का प्रताप है। हिंसा और प्रेम तो श्री विभा देवी की अंधेर नगरी का प्रताप है। हिंसा और प्रेम तो श्री विभा देवी की अंधेर नगरी का प्रताप है। इसी को रटना है। आपको लगता होगा मुझे याद है, भूल जाओगे, मैं खुद भूल जाता था, लास्ट में ऐसा सेट किया आज तक नहीं भूला। हिंसा और प्रेम तो श्री विभा देवी की अंधेर नगरी का प्रताप है। और खास बात बताऊं, खास बात यह है, खास बात यह है कि अब की बार फर्स्ट ग्रेड में भी जो है ये क्वेश्चन आया था, मौलिक नाटकों अनुदित नाटकों को लेकर जो है ये प्रश्न आया था, और ये ट्रिक जिसको याद आई थी उसके सही था। बाकी आप जानते हैं कि ये 100% कई लोग ये गलत करके आए थे प्रश्न, तो ये ट्रिक जरूर याद रखें कि हिंसा और प्रेम तो श्री विभा देवी की अंधेर नगरी का प्रताप है। ठीक है, अब देखिए हिंसा से क्या हो गया, वेद की हिंसा, हिंसा न भवती। हिंसा और प्रेम तो श्री है ना, वी से वी है ना, वी भा, ठीक है, देवी की अंधेर नगरी का प्रताप है। तो यहां से इस तरह से मैंने ये उठा रखे हैं, हिंसा और प्रेम तो श्री विभा देवी की अंधेर नगरी का प्रताप है। अब बात आती है कि ये नाटकों के सर सन कैसे याद करें, क्योंकि नेट वगैरह में फर्स्ट ग्रेड में सर क्रम भी पूछ लेते हैं, ये सन याद नहीं होते, ये समस्या आई। चलिए सन याद करते हैं। देखिए पहले तो अलग अलग तरीके से करते हैं। ये क्या लिखा हुआ है पढ़ के बताओ। देखें श्री चंद्रावली, आपको क्या पढ़ना है, श्री चंद्रावली। क्या पढ़ना है, चंद्रावली। सर यहीं कोई पढ़ी थोड़ी है, पढ़ना पड़सी भाया और कोई उपाय को नहीं। चंद्रावली छह छिहत्तर में छह चंद्रावली, छह छिहत्तर में छह चंद्रावली, छह छिहत्तर में छह चंद्रावली, याद होगा। छिहत्तर में चंद्रावली, चंद्रावली क्यों? जब छह सुंदरदास का जन्म छह छियानवे में हुआ था, छह सुंदरदास छह श्रृंगार रस के विरोधी थे, छह सुंदरदास ने सुंदर विलास लिखा था, है ना। छह सुंदरदास जो थे सब भक्ति क्या निर्गुण कवियों में सबसे पढ़े लिखे कवि थे, संत कवियों में सबसे पढ़े लिखे कवि थे, नहीं पढ़ा था क्या? तो वहां पर भी हम तो सेट करके आए हैं ना। तो यहाँ पे चंद्रावली छह छिहत्तर में बोला भारत दुर्दशा किसने की? बोला असी ने की। पंजाबी में क्या बोलते हैं, अस्सी यानी हमने, या यूं कह दो भारत दुर्दशा कितने जनों ने मिलके की, अस्सी जनों ने मिलके की। भारत दुर्दशा किसने की, अस्सी ने की, अस्सी जनों ने की भारत दुर्दशा। ये लो साहब दो याद हो गए, ये क्या याद हो गए, दो याद हो गए। चंद्रावली छिहत्तर में है, ठीक है। अब देखिए चंद्रावली विछमोचधम, दोनों छिहत्तर में। देखिए क्या गजब तुकबंदियां हैं, उनको पता था कि कोई ऐसे कलाकार आएंगे जो हमारे विषय विश्वमोचधम को विषय विछमोचधम कर देंगे, है ना, धमाधम कर देंगे। तो विषय विछमोचधम, आंख बंद करके बोल के देख लो, सेट हो चुका है माइंड में, विषय विछमोदम। अब आपको कभी भी, आज आप जो, जो भी बहनें जब रा-, अब खैर आज तो रोटी बना के आई होंगी, है ना, कल जब रोटी बनाओ ना सुबह, तो जब दिमाग में ऐसा कर लेना, कहीं हीर बा चंद्रावली चंद्रावली, तो दिमाग में अरे बा चंद्रावली छह छिहत्तर में, अच्छा चंद्रावली नीचे एक छह छह आड़ो कहीं विछय विछमोचदम छह छिहत्तर में, भारत दुर्दशा कितनों ने की थी, बोला अस्सी जनों ने की थी, ये लो साहब अस्सी। नील देवी इक्यासी, नील देवी इक्यासी है। अब बोला सर अब नील देवी में थे काई ट्रिक बता सो, बात तो सोचना लिए। नील देवी आप यूं स-, समझ लो कि भारतेंदु काल में ये जो अंधेर नगरी है, ये अंधेर नगरी की रानी नील देवी इक्यासी साल की थी और दोनों ही इक्यासी की रचना है। नील देवी की अंधेर नगरी इक्यासी साल की थी, चाहे नील देवी पूछ लो चाहे अंधेर नगरी पूछ लो, दोनों ही कितने साल की है, इक्यासी साल की है। तो नील देवी और अंधेर नगरी कितने साल की हो गई, इक्यासी साल की हो गई। फिर आते हैं सती प्रताप तिरासी, सती प्रताप जो है वो तिरासी, एट्टी थ्री, सती प्रताप तिरासी। सर अब इसमें कोई ट्रिक, कोई सब देखो ये कैसे ट्रिक, सती प्रताप, देखो आप इसको यूं याद रखो, सती और गीति सबसे इंपॉर्टेंट तो ये है, सती गीति। और देखो इसमें त आ रहा है, इसमें भी त आ रहा है, सती गीति, तो इसका मतलब तियासी, सती तियासी, गति तियासी, सती तियासी, गीति तियासी, समझ गए। ये इनका अधूरा नाटक है, बाद में राधा कृष्ण दास ने इसको पूरा किया था। फिर आते हैं हम यहां पे स्टार्ट में, वेद की हिंसा हिंसा न भवती। बहुत ही गजब चीज बताता हूं। देखिए त तिहत्तर से स्टार्ट और त तिरासी से खत्म, यानी पूरी रामायण जो चली है वो तिहत्तर से लेकर तिरासी तक चली है। तो फर्स्ट तिहत्तर में है, दूसरा तिरासी, ये लो साहब पहला और लास्ट को फिर कॉम्बिनेशन कर दिया, सेट बिठा दिया, तिहत्तर तिरासी। आप में से बहुत से अभ्यर्थी होंगे जिनको आज तक कभी न तो नाटक याद नहीं हुए होंगे, सन की तो बात ही दूर, हिंसा और प्रेम तो श्री विभा देवी की अंधेर नगरी का सती प्रताप है। विभा देवी भी सबसे पहले हिंसा और हिंसा वेद की हिंसा हिंसा न बहुत ही तिहत्तर और लास्ट है सती प्रताप तिरासी। बीच वाले बाद में याद आएंगे, पहले लास्ट वाला याद आएगा। प्रेम प्रेम जोगिनी, प्रेम जोगिनी, ये देख लीजिए।
आप ये है पिचहत्तर, सेवेंटी फाइव। बोला सर अब इसको कैसे याद कर लें? प पिचहत्तर, प प्रेम जोगिनी, प पिचहत्तर, बोला अब हंसी आ रही होगी कि यार ओ ठीक आदमी लग गयो एक पिचहत्तर प प्रे-, सबसे पहले वैदिक की हिंसा, सॉरी क्या नाम है, हिंसा, वैदिक की हिंसा, हिंसा ने भवती तो बोल दिया तिहत्तर, प प्रेम जोगिनी पिचहत्तर, हिंसा और प्रेम तो श्री विभा श्री श्री चंद्रावली छिहत्तर, श्री चंद्रावली वी विषय विचमोसदम छिहत्तर, श्री विभा भारत दुर्दशा अस्सी, विभा देवी नील देवी और अंधेर नगरी इक्यासी, और उसके बाद बच गई सती प्रताप तिरासी। ये लो साहब सारे के सारे सन याद हैं और सारे के सारे नाटक याद हैं। अभी फिरोज खान ने कहा था अभी हम जिंदा हैं। कोई कहता है साहित्य याद नहीं होता, अमीर खुसरो ने कहा था मैं हिंदुस्तान की तूती हूं, अगर हिंदुस्तान के बारे में जानना चाहते हो तो मुझसे पूछो, मैं साहित्य को रटवाने की तूती हूं। साहित्य रटवाना अगर, अगर आपको सेट नहीं बैठ रहा है माइंड में तो आइए पढ़िए, पूरा साहित्य माइंड में सेट बैठेगा। चलिए अब चलते हैं। वैदिकी हिंसा हिंसा न भवती, साहब पशु बलि प्रथा का विरोध, हिंसा नहीं करनी चाहिए, पशुओं पर हिंसा करनी नहीं चाहिए। मैंने तो कोई कुत्ती है जब भाटो ही मार देना तो बहुत दोरो लगे यार, जैसी जान हम में है वैसी उसमें है, पशु के साथ कभी भी हिंसा नहीं होनी चाहिए। पशु बलि प्रथा का विरोध किया था, बिल्कुल होना भी चाहिए। प्रेम जोगिनी, प्रेम रे माया कांड घना हुआ है, और सबसे बड़ी बात तीर्थ स्थानों पर होने वाले कुकृत्य, बिल्कुल कैसे होता है। अब मैं आपको 2013 में ले चलता हूं, 2013 की बात है। आपको पता है कि गंगा नदी में बाढ़ आई थी, आई थी कि नहीं आई थी गंगा नदी? ये मैं अपने व्यक्तिगत विचार है सिर्फ, ठीक है ना, कोई ऐसा कोई आ, ये आपको पता है गंगा नदी में बाढ़ आई थी और केदारनाथ जो अपना सबसे बड़ा तीर्थ स्थल माना जाता है, केदारनाथ स्थल जो है भगवान भोलेनाथ, भोलेनाथ बैठे हैं, भोलेनाथ किसी को तंग विचार नहीं करते। केदारनाथ दर्शन करने के लिए जाते हैं हम लोग जो आ, उत, उत्तरी भारत के या जो भी भारत के किसी भी कोने में बसते हैं, हम लोगों का एक सपना होता है कि केदारनाथ के दर्शन करने जाएं, वहां पहाड़ियों वादियों के बीच भोलेनाथ के दर्शन करें। यार तुम लोगों ने वहां होटलें खोल ली, होटलें खोल ली, लोग पिकनिक मनाने जा रहे हैं, लोग हनीमून के लिए जा रहे हैं, वहां पे एंजॉय करने के लिए जाते हैं, वहां तपस्वी बैठते हैं, साधना करते हैं, तपस्या करते हैं, और वहां तुम लोग जा रहे हो कुकृत्य करने के लिए। यार तुम लोगों के लिए घूमने के पॉइंट हजारों पड़े होंगे, यही जरूरी है क्या तीर्थ स्थान? इन्हीं को गंदा करना जरूरी है क्या? ये तब भोलेनाथ ने तीसरी आंख खोल ली, और तीसरी आंख खोलने का न जाने कितने घर बर्बाद हुए थे, क्योंकि 2013 में उस वक्त हम भी जो है ऋषिकेश देहरादून के आसपास ही थे, तो हमने वो महसूस किया कितनी भयंकर बाढ़ होती है। तब हम सोचते हैं कि बढ़िया हम बीकानेर में हैं ताकि यहाँ पे कोई नदी ही नहीं है, ताकि यहाँ कोई नदी ही नहीं है। नदी की बाढ़ हमने जिंदगी में पहली बार देखी थी। तो आपको मैंने ये स्टोरी क्यों बताई, आपको जिंदगी में याद रहेगा। प्रेम जोगिनी मतलब प्रेम में कु तीर्थ स्थानों पर होने वाले कुकृत्य, तीर्थ स्थानों पर पवित्रता, मन सात्विक भाव से जाइए, शुद्ध भाव लेकर जाइए। जब पुकार नाभि से निकलती है तो ईश्वर को सुनना पड़ता है, भगत के वश में है भगवान। याद रखें, प्रेम जोगिनी पब पिचहत्तर में तीर्थ स्थानों पर होने वाले कुकृत्य। चंद्रावली चंद्रावली प्रेम भक्ति का आदर्श रूप, बिल्कुल। फिर आती है श्री चंद्रावली। श्री चंद्रावली प्रेम भक्ति का आदर्श रूप सामने लाती है। चंद्रावली नाटिका भी एक लिखी हुई है, तो चंद्रावली जो है प्रेम का आदर्श रूप आपके सामने लाएगी। विषय विषमौषधम, ये भाण देसी राजाओं की कुचक्रपूर्ण परिस्थिति दिखाने के लिए, जो विषय विषमौषधम है ना, देसी राजा जो थे वो क्या करते थे, कुचक्रपूर्ण परिस्थिति, उन, उन्होंने जो उनकी जो राज का जो नीतियां थी वो एकदम सही नहीं थी। तो देसी राजाओं की कुचक्रपूर्ण परिस्थितियां किसमें है, विषय विषमोष्णम। भारत दुर्दशा अंग्रेजों ने की थी, अंग्रेजी राज में भारत की क्या हो गई थी, दुर्दशा हो गई थी। और ये कौन थे, असी थे, असी। और आजकल असी हैं वास्तव में, आजकल असी अंग्रेजी के प्रभाव से भारत की दुर्दशा ही कर रहे हैं। हिंदी को तो हम आ, हिंदी बोलने वाले को तुच्छ समझते हैं, लेकिन उनको पता नहीं है हिंदी क्या चीज है। नील देवी गीति रूपक है, ये क्या है, एक गीति रूपक गीति नाट्य है। हिंदू राजा पर की गई चढ़ाई का ऐतिहासिक वर्णन है और इसमें जो नील देवी होती है, नारी के आदर्शों का वर्णन, यानी पूरे भारतेंदु के नाटकों में नारी के आदर्शों का चित्रण किस नाटक में मिलता है, नील देवी में। और एक हिंदू राजा पर की गई चढ़ाई का ऐतिहासिक वर्णन आपको मिलता है नील देवी। अगर केशवदास रामचंद्रिका एक सा, एक रात में लिख सकता है तो हमारे भारतेंदु कम थोड़ी थे, इन्होंने भी एक रात में अंधेर नगरी, अंधेरा था और अंधेरे अंधेरे में एक रा, एक रचना लिख दी, अंधेर नगरी अंधेरे में लिखी थी, रात में लिखी थी। भ्रष्ट शासन तंत्र पर व्यंग्य किया था इन्होंने। क्या किया था? भ्रष्ट शासन तंत्र पर व्यंग्य किया था। अंधेर नगरी एक रात में रचना की, भ्रष्ट शासन तंत्र पर व्यंग्य किया। और फिर आता है सती प्रताप, जो कि गीति रूपक है, नाटक बाद में मतलब बाद में राधा कृष्ण दास ने इसको क्या किया था, इसको किया था पूरा, इसको क्या किया था, पूरा। तो ये आपके मौलिक नाटक आठ, मैं आठ मानता हूं, रामचंद्र शुक्ल की किताब फॉलो कर रहा हूं, मैं साफ साफ कह रहा हूं। वो जो सत्य भारत है उनको अनुदित मानते हैं, इसलिए मैं भी उसे अनुदित मानता हूं। बाकी आपको चेंज करना हो, मैंने बता दिया। आप मौलिक अगर नौ मानना चाहते हो तो सत्य भारत को, वो सत्य हरिश्चंद्र को यहां ले आओ तो नौ हो जाएंगे, वो आप खुद भी कर सकते हो, ठीक है। सबका पढ़ाने का तरीका अलग है, कोई किसी किताब को फॉलो करता है, कोई किसी को करता है, तो जो जिसको करता है वो उसी को बताएगा, ठीक है। तो ये हो गए आपके मौलिक नाटक। ईमानदारी से बताओ, पता चला क्या तुम्हें क्लास का? किस अड़तालीस मिनट की क्लास हो चुकी है, नहीं पता चला ना? आनंद आया कि नहीं आया?
आया ना आनंद? और याद हुए कि नहीं हुए? अब आप इसको मेरी तरह एक बार याद कर लेना। इसीलिए मैं कहता हूं पढ़ो वैसे हमने पढ़ा जैसे। समझ गए बात आप? तो आज की क्लास को हम यहीं समाप्त करेंगे। मैडम अभी कहेंगे सर अब खत्म कर दो, बहुत लंबी हो रही है। तो आज की क्लास को हम यहीं समाप्त करेंगे और नेक्स्ट क्लास जो है उसमें हम पढ़ेंगे अनूदित नाटकों के ट्रिक। बहुत बहुत धन्यवाद, टेक केयर, शुभ रात्रि।